Hello friends, welcome again to my YouTube channel. So, आज किस वीडियो में हम discuss करेंगे Government Budget के important topics और important questions के बारे में with the help of MCQs. Government Budget के important topics और important questions के regarding आज हमारे पास second part है, जिसमें हम detail में discuss करेंगे regarding the components of Government Budget. यानि Government जब अपना budget बनाती है, तो वो किन items के regarding कौन-कौन सा budget प्रिपेर करती हैं? इसके साथ ही, इन topics के regarding वीडियो के last में हम important MCQs, assertion और reason-based questions भी attend करेंगे. So, सबसे पहले हम बात करते हैं कि आखिरकार वो कौन से elements है, वो कौन से components है, या फिर वो कौन सा structure है जिसके थ्रू government अपना budget प्रिपेर करती है. So, basically, government जब अपना budget प्रिपेर करती है, तो वो दो components को ध्यान में रखती है. पहला, government को कहां से, किस source से, कब, कितना पैसा आएगा? That is, budget receipts. इसके बाद जब एक government अपनी receipts को identify कर लेती है, government ये पता लगा लेती है, कि उसको कहां से, कब, कितना पैसा आएगा? फिर उसके according government अपना budget बनाती है, expenditures के regarding. और पता लगाती है, कि जो पैसा आया है, उसको कहां, कैसे, किस के उपर, कितनी amount में consume किया जाएगा? यानि कितना expenditure किया जाएगा? अब जैसे कि आपको पता है, कि government budget एक annual statement होती है, जिसके थूँ, government ये announce करती है, कि आने वाले साल में, हमें कहां से, कितना पैसा आएगा? और हम उस पैसे को कहां, कैसे use करेंगे? तो इसके दो ही components होंगे. पहला, government को कहां से, कितना पैसा आएगा? और दूसरा, government कहां पर कितना पैसा consume करेंगे? लेकिन, receipt और expenditure के भी further दो sub components है. सबसे पहले अगर हम बात करें, government receipts की, तो receipts हमारे पास दो तरह क्यों होती है? First हमारे पास है, revenue receipt. और second हमारे पास है, capital receipt. ऐसे ही, expenditures भी हमारे पास दो तरह क्यों होते हैं. First हमारे पास है, revenue expenditure. और दूसरा हमारे पास है, capital expenditure. So, government budget के दो components है, budget receipts, जिसके थूँ हम ये पता लगाते हैं, government ये पता लगाते हैं, कि उसको कहां से कितना पैसा आएगा? दूसरा, budget expenditure, जिसके थूँ government ये find out करती है, कि वो कहां पर कितना पैसा consume करेंगे? लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए, कि government budget के जो components हैं, उनको हम revenue budget और capital budget भी कह सकते हैं. यानि revenue nature के income और revenue nature के expenditure को, हम revenue budget कहते हैं, capital nature के income और capital nature के expenditure को, हम capital budget भी कहते हैं. तो एक्जाम में आपको confused नहीं होना है, total दो ही components हैं, बस दोनों की formation जो है, वो change की गई है. अगर budget reset आता है, तो revenue और capital दोनों ही resets हैं. अगर budget expenditure आता है, तो revenue और capital दोनों तरह के expenditures भी हैं. लेकिन अगर revenue budget के बारे में आपसे पूछा जाता है, तो revenue budget का मतलब है, revenue nature के income और revenue nature के expenditures. अगर आपसे capital budget के बारे में पूछा जाता है, तो capital nature के income और capital nature के expenditures. आज हम basically जो topic cover करेंगे इस lesson में, वो होगा budget receipt. क्योंकि सबसे पहले government यही पता लगाती है, कि उसको कहां से कितना पैसा आएगा, फिर उसके according expenditure किया जाता है. So, कहां से कितना पैसा आएगा, उसके पास कहां पर कितना consumption किया जाएगा, यही basic pattern होता है. कोई भी person ऐसे तो नहीं कर सकता, कि पहले वो पता लगाए, कि उसको कहां पर कितना खर्चा करना है, then for अपनी income का जुगाड करे, ऐसा नहीं होता. सबसे पहले यह देखा जाता है, कि कहां से कितना पैसा आएगा, फिर decision लिया जाता है, कि उसको कैसे consume किया जाएगा. So, same, government भी ऐसा ही करती है. Indian government, सबसे पहले यह पता लगाते है, कि उसको कहां से कितना पैसा आएगा. So, आज हम budget receipts को with example understand करेंगे. So, यह हमारे पास है budget receipts. अब जैसे कि आपको पता है, budget receipts, government budget की components में से first component है. और यह एक ऐसा component है, जिसके थूँ government यह estimate करती है, कि आने वाले साल में, upcoming financial year में, government को कहां से कितना पैसा आएगा, कब आएगा और कितना पैसा आएगा. So, budget receipts is the first component of government budget in which government will going to estimate the source of receipt for the upcoming financial year. So, budget receipts, government budget का first component है, जिसके थूँ government यह पता लगाती है, यह estimate करती है, कि उसको कहां से, कौन से source से, कब कितना पैसा आएगा. So, क्योंकि budget receipts estimates होते हैं, इसलिए, इसमें government, upcoming financial year के लिए, कहां से कितना पैसा आएगा, सिर्फ इतना ही पता लगाती है, क्योंकि यह actual amount नहीं होती है. Actual amount जादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है. So, budget receipts means, an estimate of government receipts, for the upcoming period, from all the sources, during a particular period. Budget receipts का मतलब है, government के दुवारा, अनुमान लगाया गया, वो सारा पैसा, जो government को आने वाले साल में, मिल सकता है, from the different sources. और वो sources दू हो सकते हैं. पहला, revenue receipts, और दूसरा, capital receipts. यानि, government को पैसा आ सकता है, revenue nature की, transaction से, या फिर government को पैसा आ सकता है, capital nature की transaction से. So, चलिए, सबसे पहले हम discuss करते हैं, कि आखिरकार, revenue nature की receipts क्या होती हैं. Basically, revenue nature की receipts, कुछ ऐसे sources of income होते हैं, जो government को daily basis की उपर मिलते हैं, यह recurring nature की होते हैं, यानि, यह regular मिलते हैं, government को daily basis की उपर receive होते हैं. Those receipts, which are regular in nature, and received by the government, from different sources on daily basis, is known as revenue receipts. Revenue receipts, कुछ ऐसे sources of income होते हैं, जो regular nature की होते हैं, government को daily receive होते हैं. लेकिन अगर हम इसको थोड़ा detail में discuss करें, economic point of view से, तो revenue receipts, कुछ ऐसे receipts होते हैं, which do not create any liability, which do not create any liability. यानि, यह हमारे पास है government, और यह हमारे पास है public. Government को मिलने वाला ऐसा source of income, जिसमें government को पैसा मिल तो रहा है, income तो receive हो रही है, लेकिन वो पैसा government वापिस नहीं करती. Revenue receipts कुछ ऐसे incomes होती हैं, जिसमें government को पैसा तो मिलता है, लेकिन वो पैसा government वापिस नहीं करती, यानि government की कोई liability increase नहीं होती. So revenue receipts economic point of view से अगर देखा जाए तो एक ऐसा source of income है जिसमें government को पैसा मिल तो रहा है लेकिन ऐसा पैसा जो government वापिस ही नहीं करती For example, taxes जब आप government को tax pay करती हो तो वो government के पास पैसा आ जाता है लेकिन वो taxes के बदले में government आपको immediately कुछ भी supply नहीं करती Government ये नहीं कहती कि आप tax दोगे तो बदले में हम तुरंत आपको कोई gift देंगे So revenue receipts economic point of view से अगर देखा जाए कुछ ऐसे sources of income है जिसमें government को पैसा तो मिलता है लेकिन वो ऐसा पैसा है जो government वापिस नहीं करती And it does not reduces the assets of the government Second point भी है हमारे पास दूसरी तरफ हमें लिखा है ऐसा income जिसमें government को पैसा तो मिलता है ऐसा पैसा या फिर ऐसा income जो government को receive तो होता है लेकिन बदले में government को अपनी कोई asset sell नहीं करने पड़ती यानि government अपनी कोई asset नहीं बेचती है जिसके कारण government की कोई asset भी reduce नहीं होती So in short revenue receipts कुछ ऐसे nature of receipts होते हैं ऐसा पैसा जो government को मिलता तो है लेकिन बदले में government पैसा वापिस नहीं करती ऐसा पैसा जो government को मिलेगा लेकिन government वो पैसा वापिस नहीं करेगी यानि government की कोई liability arise नहीं होगी या फिर ऐसा पैसा जो government को मिलतो रहा है लेकिन बदले में government अपनी कोई asset नहीं बेच रही है government ने अपना कोई government school नहीं बेचा है फिर भी government को पैसा मिल रहे हैं फार एक्जामपल फीस फाइन पनालिटी अगर आप कोई भी traffic rule फोलो नहीं करते हो तो आपके उपर फीस फाइन या पनालिटी चार्ज किया जाता है तो आपको फीस दे नहीं पढ़ती है फाइन पनालिटी देना पढ़ता है लेकिन क्या government बदले में आपको कोई asset देती है नहीं So revenue receipts, regular nature के receipts होते है जो government को daily basis पर receive होते है यह ऐसे receipts होते है ऐसे income होती है जिसके बदले में government की कोई liability increase नहीं होती और government की कोई asset भी कम नहीं होती So no increase in asset no decrease in no increase in liability and no decrease in assets So next हमारे पास है sources of revenue resets अब जैसे कि हमने आपको बताया revenue resets कुछ ऐसे resets होते हैं जिससे government की liability भी बढ़ती नहीं है और asset भी कम नहीं होती है यानि government को मिलने वाला ऐसा पैसा जिसके बदले में government कोई asset नहीं देगी और पैसा भी वापिस नहीं करेगी वो पैसा government का ही हो जाएगा अब हमें ये understand करना है कि government को ऐसा पैसा कहां से मिलता है जिसके बदले में नहीं liability बढ़ती है government की और नहीं asset कम होती है So two sources हमारे पास हैं First हमारे पास है tax receipts और second हमारे पास है non-tax receipts सबसे पहले अगर हम बात करें tax receipts की तो ये हमारे पास tax receipts दे रखें हैं और ये हमारे पास non-tax receipts दे रखें दोनों को हम detail में understand करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि taxes होते क्या हैं और कितने तरहां क्यों होते हैं basically taxes जो होते हैं वो एक तरह से compulsory payment होती है जो की government को हमें pay करने ही होती है first हमारे पास है progressive tax and regressive tax सबसे पहले अगर हम बात करें progressive tax की तो progressive tax एक ऐसा tax system होता है जिसके according tax charge किया जाता है progressive way में यानि जिसकी income ज़ादा होगी उसके उपर ज़ादा tax charge किया जाएगा और जिसकी income कम होगी उसके उपर कम tax charge किया जाएगा high income higher tax and low income lower tax तो इसको हम कहते है progressive tax इंडिया में progressive tax ही follow किया जाता है क्योंकि income tax के according जिस बंदे की income ज़ादा होती है उसके उपर ज़ादा tax charge किया जाता है और जिस बंदे की income कम होती है उसके उपर कम tax charge किया जाता है इसी के साथ second हमारे पास है Regressive Tax अब Regressive Tax Progressive Tax के opposite है यह एक ऐसा Tax System है जिसके according higher income group के उपर low tax charge किया जाता है और जिसकी low income होती है उसके उपर high tax charge किया जाता है और ऐसा Tax System कहीं पर भी follow नहीं होता है इंडिया में भी यह follow नहीं होता है जिसकी income जादा होगी उसके उपर कम tax होगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है और जिसकी income कम है उसके उपर जादा tax होगा ऐसा इंडिया में तो बिल्कुल भी नहीं है इंडिया में कौन सा Tax System फोलो होता है Progressive Tax ऐसे ही next हमारे पास है direct and indirect tax अगर हम बात करें direct tax की तो direct tax एक ऐसा tax system है जिसके according उस person को tax pay करना पड़ेगा जिसके उपर burden है जो earner है for example अगर हम बात करें income tax की तो जिसकी income है tax भी तो उसी को देना पड़ेगा ना property tax जिसकी property है tax भी तो उसी को देना पड़ेगा ना यानि direct tax और अगर हम बात करें wealth tax की जिसकी wealth है tax भी तो उसी को देना पड़ेगा so in short direct tax एक ऐसा tax system है जिसके according जिस person से income belong करती है tax उसी को देना पड़ेगा यह ऐसा tax system है जिसमें हम अपना tax का burden जो है वो transfer नहीं कर सकते हैं tax burden cannot be shifted हम अपना tax burden जो है वो किसी दूसरे बंदे के उपर shift नहीं कर सकते हैं क्योंकि जिसकी income होगी उसी को tax देना भी पड़ेगा दूसरी तरफ indirect tax direct tax के opposite होता है यह एक ऐसा tax system है जिसके according हम अपना tax का burden किसी दूसरे बंदे के उपर shift भी कर सकते हैं goods and service tax इसके according जो final consumer होगा tax का burden उसी के उपर shift किया जाएगा जैसे मान लो manufacturer ने अपना product manufacture करके wholesaler को sell कर दिया wholesaler ने यह आगे sell कर दिया retailer को retailer ने यह आगे sell कर दिया final customer को तो tax burden shift होता गया manufacturer ने अपना tax वसूल किया wholesaler से wholesaler ने अपना tax वसूल किया retailer से retailer ने अपना tax वसूल किया final customer से और customer ने आगे तो किसी को product sell नहीं किया इसमें तो final consumption हो गई ना customer के द्वारा तो final tax burden जो है वो finally किसको देना बढ़ेगा final customer को so indirect tax एक ऐसा system होता है जिसके according tax burden जो है वो shift किया जा सकता है और इंडिया में direct और indirect दोनों तरह के tax systems follow किये जाते हैं so इसका मतलब tax एक compulsory burden है public के उपर जो public को देना ही पड़ेगा government को और क्योंकि ये ऐसा income है government का जिसमें government को पैसा मिलता तो है लेकिन government वापिस नहीं करती है वो पैसा और ना ही कोई asset देती है इसलिए ये government की क्या है revenue receipts जिससे government की liability भी नहीं बढ़ती और asset भी कम नहीं होती first इसमें हमारे पास आता है income tax जिसकी income उसकी उपर tax चार्ज किया जाएगा higher income तो higher tax lower income तो lower tax so income की उपर tax चार्ज किया जाता है इसलिए ये direct tax है second हमारे पास है corporate tax corporate tax जो है वो companies की उपर चार्ज किया जाता है क्योंकि जो business organizations होती है वो income तो earn नहीं करती है वो profit earn करती है so corporate tax companies की उपर चार्ज किया जाता है उनके profit की उपर चार्ज किया जाता है और ये भी direct tax ही है custom duty में हमारे पास आता है एक तरह से import duty and export duty अगर आप कुछ भी import export करते हो foreign से कोई product तो उसके उपर ये tax चार्ज किया जाता है अब क्योंकि ये goods की उपर चार्ज किया जाता है इसलिए ये indirect tax है इसका final burden customer को ही देना बड़ेगा excise duty अब नहीं है पहले होती थी excise duty होती है manufacturing tax मतलब जो भी product बनाया जाएगा उसके उपर tax लगाया जाता था अब ये GST में merge कर दिया गया है अब directly GST लगता है so excise duty भी indirect tax है और GST तो indirect tax है ही जिसमें goods और services के उपर tax charge किया जाता है तो ये सारे government के tax receipts है जिसमें government को पैसा मिलता तो है लेकिन government को वो पैसा वापिस नहीं करना होता है यानि नहीं asset बढ़ती है और नहीं liability कम होती है दूसरी तरफ हमारे पास है non-tax receipts so non-tax receipts में first हमारे पास आता है fees अब fees भी government का एक revenue nature का ही receipt है अब आप कोई भी public services use करते हो जैसे death certificate, birth certificate या फिर कोई भी आपको अगर public document चाहिए होता है तो उसके लिए आपको एक nominal fees pay करनी होती है for example registration fees आपकी school की तरफ से एक registration fees वसूली जाती है वो government को पै करनी के लिए ही होती है processing fees so ऐसी fees जो government के पास आती है ऐसा पैसा जो government के पास आता है और government ये पैसा वापिस नहीं करती है तो हुआ न, ये भी revenue receipt लेकिन ये non-text है ये tax की form में collect नहीं किया जाता so कोई भी fees अगर आपको pay करनी पड़ेगी public services को use करने के लिए government services को use करने के लिए तो वो government की non-text revenue receipts है इसके साथ ही fines अगर आप कोई low follow नहीं करते अगर आपने कोई traffic rule follow नहीं किया जिसके कारण आपके उपर fine charge किया जाता है as a punishment तो अगर आप कोई भी law break करते हो जिसके कारण आपको punishment के तोर पर कोई amount देनी पड़ती है तो वो भी एक तरह से non-text revenue receipt है next हमारे पास है estates very important अब कई बार क्या होता है कि मान लो एक person है उसकी पूरी family है एक accident में उसकी पूरी family जो है वो खतम हो जाती है वो अकेला बंदा बचा है उस अकेले बंदे की जितनी भी property है उसकी death के बाद किसकी होगी नहीं पता क्योंकि उसका कोई legal hirer नहीं है उसने यह अपनी property किसी के नाम नहीं की बिना किसी के नाम किए उस बंदे की भी एक दिन death हो जाती है उसकी सारी family तो पहले ही चल सुकी है नहीं है उसकी family में कोई भी legal hirer जो उसकी property को देख सके उसने अपनी ये property किसी के नाम भी नहीं की अब finally ये property गवर्मेंट के पास जाएगी गवर्मेंट इस property को टेक ओवर कर लेगी तो ये भी गवर्मेंट की non-text revenue receipt है क्योंकि गवर्मेंट को बैठे-बैठे बिना किसी liability के increase हुए property मिल गई so after the death of a single person जिसका life में कोई बचा नहीं है तो वो सारी property गवर्मेंट के पास चले जाती है उसी को हम कहते हैं इस चीप्स ऐसे ही fourth हमारे पास है special assessment अब कई बार क्या होता है कि मान लो कि आपने अपना एक घर construct किया और वो जो घर है वो एक ऐसे area में है जो बहुत ही backward है आपने वो घर बहुत ही सस्ते amount में लिया था वहाँ पर road connectivity नहीं है water supply जादा अच्छी नहीं थी electricity 24 hours नहीं आते थी infrastructure नहीं था वहाँ पर infrastructure नहीं था लेकिन बाद में धीरे धीरे government ने वहाँ पर road construction की communication services प्रोवाइड की electricity सही की मतलब पूरा infrastructure प्रोवाइड कर दिया जिसके कारण वो property जो आपने बहुत सस्ते दामों में खरे दी थी अब उसकी value बहुत जादा हो चुकी है तो ये value जो जादा हुई है वो government के कारण हुई है और अगर government चाहे तो इस increased value के उपर अपना amount चार्ज कर सकती है उसी को हम कहते है special assessment तो इसका मतलब अगर आपने कहीं backward area में अपने investment की है बाद में government के कारण वो area develop हो चुका है जिसके कारण वो investment भी भड़ चुकी है तो government उसके उपर एक चार्ज लगा सकती है तो क्योंकि ये भी government की receipt है tax की form में नहीं है इसलिए special assessment को भी हम non-text revenue receipt ही कहते हैं it is charged by the government on those properties whose value has appreciated special assessment एक ऐसा charge है जो government उन properties के उपर वसूल करती है जिन properties के value बढ़ जाती है due to government investment so ऐसे ही next हमारे पास है income from public enterprises अब जैसे कि आपको पता है कि economy में बहुत सारी ऐसी business organizations हैं जो as a government enterprises work करते हैं सबसे बड़ी example है railway railway जो है वो government undertaking है government department के अंडर जाती है तो railway जितने भी अपनी tickets से sell करता है जितने भी fines, penalties चार्ज करता है वो सारी income भी तो government की receipt ही तो है और वो non-tax form में है इसलिए वो non-tax revenue receipts कहलाती है तो अगर कोई भी public enterprises हैं जो government के बिहाफ पर work करती है different different services provide करती है तो उनकी तरफ से जो भी पैसा collect किया जाएगा उनकी तरफ से जो भी profit earn किये जाएंगे वो भी government के revenue receipts ही है So, there are various public enterprises which are operating in an economy and earn some profit from their services So, बहुत सारी ऐसी public enterprises हैं जो different different services provide करती है और government की बिहाफ पर fees, fine, penalty, charge करती है और कई बार तो profit भी earn करती है तो वो सारा profit भी government budget के अंडर ही आता है revenue receipt के अंडर ही आता है Next हमारे पास है income from sale of spectrum अब यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि कई बार government जो है वो कुछ spectrums sell करती है spectrums का मतलब क्या होता है कुछ ऐसी चीज़े sell की जाती है जो on lease होती है यानि permanent उनको sell नहीं किया जाता है For example, government ने एक satellite launch की उस satellite के थूँ जितनी भी telecommunication वाली industries हैं उस satellite को use करेंगी आप internet facilities use करते हो mobile के थूँ एक country से दूसरी country के साथ connect होते हो बात चीत करते हो तो यह कैसे possible हो पाता है satellite के थूँ यह satellite government ने launch की है और इस satellite का use government तो करती ही है साथ में telecommunication industries भी करती है जितनी भी इंडिया में telecommunication industries है वो भी करती है लेकिन क्या government इन telecommunication industries को satellite की usage करने के लिए free में दे देती है obviously नहीं वो इसके लिए कुछ fees charge करती है so जो भी fees charge की जाएगी government के दुआरा satellite को use करने के बदले में वो भी एक तरह से non-text revenue रिशिट ही है ऐसे ही कई बार government जो है वो अपनी कोईले की खदाने भी sell करती है lease पर देती है जैसे एक कोईले की खदान है coal mine government उसको 5 साल के लिए lease पर दे देगी government ये कहेगी कि 5 साल के लिए ये कोईले की खदान आपकी है इसको use करके जितना कोईला निकालना है जितना बेचना है बेचो, हमें एक fixed amount दे दो 5 साल के लिए, तो in that situation, government ने अपनी asset बेची नहीं है, government ने asset बेच कर पैसा नहीं कमाया है, asset government की ही है, अभी भी ownership जो है, वो government के पास ही है, बस government ने इसको lease पर दिया है, 5 साल के लिए, 5 साल के बाद ownership, government के पास वापस आ जाएगे, इसको हम कहते है, income from sale of spectrum, अगर government अपने spectrum सेल करती है, या फिर lease पर कुछ प्रोवाइड करती है, in that situation, government की ये कहलाती है, non revenue, non tax revenue इसके इलावा, other जो incomes होती है, जिसमें dividend आ जाता है, interest incomes आ जाती है, grant, donations, charity, वो सब भी government की non tax revenue receipts ही होती है, कई बार, Indian economy की situation बहुत खराब चल रही होती है, जैसे COVID की situation, या फिर, कोई natural calamity के कारण loss हो जाना, तो इस loss के कारण, बहुत सारे donations आती हैं, grants आती हैं, charities आती हैं, ये सब भी non tax revenue receipts ही कहलाती है, सो ये थी हमारे पास revenue receipts, यानि government की ऐसे income, जिसमें government को पैसा तो मिलेगा, लेकिन government को वो पैसा वापिस करने के ज़रूरत नहीं है, यानि asset बढ़ेगी, नहीं, और ये ऐसे income होती है, जो government बिना asset बेचे कमाती है, यानि asset कम होगी, नहीं, सो ऐसे ही next हमारे पास है capital receipts, जो कि revenue receipts के opposite है, revenue receipts कुछ ऐसे receipts होती है, जिसमें government को पैसा आता तो है, लेकिन ऐसा पैसा जिसमें government को वो amount वापिस नहीं करनी होती है, यानि liability नहीं बढ़ती है, और asset भी कम नहीं होती है, जबकि capital receipts कुछ ऐसे natures of transactions होती है, government को मिलने वाली ये ऐसे income होती है, जिसके कारण, या तो government की liability बढ़ जाती है, या फिर asset कम हो जाती है, यानि, ऐसा पैसा जो government को मिला तो है, ऐसे income जो government को मिली तो है, लेकिन वो वापिस भी करनी बढ़ेगी, for example, ये हमारे पास है, government, government ने मान लो उधार लिया है, borrowings, government ने public से borrowings लिये, आम जनता से पैसा उधार लिया है, तो ये government की receipts है, government को पैसा मिल रहा है, लेकिन भाई, ये government को पैसा वापिस भी करना पड़ेगा, यानि, कुछ ऐसे receipts, जिसमें government को पैसा मिलता तो है, लेकिन वो पैसा वापिस ही करना पड़ता है, यानि government की liability increase होंगी, दूसरी तरफ, those receipts which reduces the assets of the government, government को मिलने वाला ऐसा पैसा, जो government को मिला तो है, लेकिन asset बेचने के बाद, मान लो government ने अपनी asset बेच दी, sale of government hospital, government ने अपना government hospital की पूरी की पूरी building बेच दी, तो बदले में government को पैसा मिलेगा, लेकिन ये पैसा कैसे मिला है, asset को बेचने के बाद, so, दोनों में से एक situation जरूर prevail करेगी, capital receipts, कुछ ऐसे receipts होती है, जिसमें government को पैसा मिलता तो है, लेकिन वो पैसा वापिस भी करना पड़ता है, यानि government की liability बढ़ सकती है, या फिर, asset income, asset receipts, जिसमें government को पैसा मिलता तो है, लेकिन asset बेचने के बाद, so, asset receipts जिससे government की liability reduce हो जाए, assets reduce हो जाए, so, यहाँ पर हमें कह रहे हैं, those receipts which, either increases the liability, or decreases the assets of the government, is called as capital receipts, ऐसा source of income, जिससे government की liability बढ़ जाए, या फिर asset कम हो जाए, उसको हम कहते हैं, capital receipt, जैसे, government ने अगर उधार लिया है, तो है तो यह receipt, लेकिन वापिस भी तो करनी पड़ेगी ना, इसलिए liability increase हो रही है, दूसरे तरफ, asset receipts, जिसमें government को पैसा मिल तो रहा है, लेकिन asset बेचने के बाद, तो पैसा तो मिल रहा है, लेकिन asset भी तो जा रही है, reduction in assets, तो अगर हम इसकी examples बताना चाहें, तो यह हमारे पास three examples given है, first हमारे पास है recovery of loan, मान लो Indian government ने, Indian government ने, Pakistan government को उधार दिया था, lending की थी, पैसा उधार दिया था, अब अगर यह पैसा वापिस मिल जाए, पाकिस्तान की government, यह पैसा हमें वापिस कर दे, recovery हो जाए हमें हमारे पैसे की, तो government को पैसा आ रहा है, यानि यह receipt है, लेकिन कौन से, capital nature की, क्यूं, क्योंकि जब government ने पैसा वापिस कर दिया, जब Pakistan की government ने पैसा वापिस कर दिया, तो एसेट कम हो गई ना क्योंकि पहले जब हमने उधार दिया था तब हमारी एसेट बढ़ रही थी क्योंकि हमने पाकिस्तान की गवर्मेंट से पैसा वापिस लेना था अब पाकिस्तान की गवर्मेंट ने पैसा वापिस कर दिया तो अब हम दुबारा पैसा तो नहीं मांग सकते जिसके कारण asset कम हो गई तो पाकिस्तान की government ने Indian government को जो पैसा दिया वो capital receipt कहलाएगी क्यों क्योंकि asset कम हो रही है ऐसे second example है borrowings and other liabilities मान लो Indian government ने America की government से उधार लिया borrowings तो ये जो borrowings है इसके कारण Indian की government को पैसा मिलेगा यानि ये रिसेट्स हैं लेकिन कौन सी रिसेट्स हैं capital nature की क्यों क्योंकि इससे government की liability बढ़ रही है क्योंकि ये पैसा government को वापिस भी तो करना पड़ेगा और finally other receipts other receipts में हमारे पास क्या आता है sale of asset अगर government अपनी asset बेज देती है और बदले में उसको income मिलती है तो ये भी capital receipt कहलाएगा क्योंकि इससे government की asset कम हो रही है तो अगर आपको understand करना है कि कौन सी capital receipt है तो बस आपको ये दो conditions चेक करने है assets और liability अगर asset कम हो रही है या फिर liability बढ़ रही है तो वो capital receipts के अंडर ही आएगा तो ये था हमारे पास आज का topic अब इसी topic की उपर based हम कुछ important mcqs और assertion और reason based questions ट्राइ करते हैं वीडियो को like और share जरूर कर दीजेगा तो ये हमारे पास कुछ important mcqs based on the topic हम directly question read करेंगे और उसका answer बताएंगे आप वीडियो को post करके उसका answer predict करके अपने answers को verify कर सकते हैं तो first हमारे पास है which of the following is a non-text receipt कौन सा एक non-text receipt है तो इसका correct answer है donation क्योंकि बाकि सब जो हैं वो text receipts है second हमारे पास है progressive text is a text which is progressive text कैसा text है तो इसका correct answer है option B progressive text एक ऐसा text होते है जिसमें increased rate के according higher income के उपर जादा text charge किया जाते है next हमारे पास है government earned by the revenue earned by the government from the property without any legal hirer is called ऐसी property से पैसा कमाना जिसका कोई वाली वारिस नहीं बचा है उसको क्या कहते हैं इसका correct answer है option B is checked ऐसे ही fourth question हमारे पास है a text the burden of which can be shifted on to other is called वो कौन सा text system है जिसमें हम burden जो है वो shift कर सकते हैं इसका correct answer है indirect text क्योंकि indirect text का burden जो है वो shift किया जा सकता है fifth question हमारे पास है which one of the following is an indirect text so इसका correct answer है excise duty क्योंकि वो एक indirect text है sixth question हमारे पास है text the impact of which lie on the person on whom it is legally imposed वो कौन सा text है जिसका burden shift नहीं किया जा सकता वो text उसी को देना पड़ेगा जिसके उपर वो imposed किया जाता है तो इसका correct answer है option B direct text so next हमारे पास है assertion और reason based question सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि assertion और reason based question में हमारे पास जो चार options होते है उसमें पहला option होता है assertion true है, reason true है, लेकिन explanation भी true है assertion true है, reason true है, explanation गलत है यानि explanation नहीं है option C, assertion true है, reason false है और option D, assertion false है और reason true है तो इसके according आपको ये सारे answers provide करने है First हमारे पास है assertion Dividend received on investment is the revenue receipt of the government तो ये statement absolutely true है अगर government को invest किये गए पैसे के उपर कोई dividend receive होता है तो वो एक तरह से revenue receipt है क्यों revenue receipt है? क्योंकि revenue receipt से government की asset और liability के उपर ना कोई increase होता है ना कोई decrease होता है तो assertion और reason दोनों true दे रखे हैं और दोनों के बीच में proper explanation भी given है तो आपका correct answer होगा option A ऐसे ही next हमारे पास है assertion revenue deficit is a part of fiscal deficit ये statement बिलकुल सही है fiscal deficit और revenue deficit दोनों एक ही topic के अंडर cover किये जाते हैं budget deficit के अंडर so assertion जो है वो हमारा absolutely true है reason fiscal deficit is equals to revenue deficit minus capital expenditure plus non-debt creating capital receipt तो यहाँ पर जो fiscal deficit का formula दे रखे है ना वो गलत है तो कि fiscal deficit का formula हमारे पास ये नहीं होता यहाँ पर लिख रखा है revenue deficit revenue deficit का मतलब होता है revenue expenditure minus revenue receipt capital expenditure और यह हमारे पास है non-debt creating capital receipt non-debt creating capital receipt मतलब other than borrowings borrowings के इलावा जो बाकी की capital receipt है तो हम यहाँ पर लिख देते है other capital receipts तो आप यहाँ पर अगर देखोगे तो revenue expenditure और other capital receipts positive में है जबकि revenue receipt और capital expenditure negative में है जबकि यह formula correct नहीं है correct formula क्या होता है correct formula physical deficit का वो होता है जिसमे revenue expenditure और capital expenditure एक तरफ होते हैं प्लस में revenue receipt और other capital receipts एक तरफ होते हैं प्लस में तो यह wrong है यह false है तो इसका according आपका correct answer होगा option C क्योंकि formula गलत है यहाँ पर ऐसे ही next question हमारे पास है assertion direct taxes have limited reach direct taxes जो है उसकी एक limited reach है क्योंकि वो हर बंदे के उपर apply नहीं किया जाता जिसकी income होगी जिसकी property होगी जिसकी wealth होगी उसे के उपर charge किया जाएगा तो यह statement true है direct taxes do not reach all the sections of the economy यह भी true है direct taxes की limited reach क्यों है क्योंकि यह सभी economy की societies के उपर apply नहीं किया जा सकता हम poor section के उपर apply नहीं कर सकते जो बंदा income नहीं earn करता उसके उपर apply नहीं कर सकते so in short assertion और reason दोनों true है और दोनों में proper explanation भी है इसका correct answer होगा option A ऐसे ही कुछ और questions हमारे पास हैं जो आपको अपने level पर try करने हैं यह आपका homework है जो इसको try करिएगा और इनके answers comment section में जरूर mention करिएगा अगर इनके answers correct होंगे तो आपको like और hurt जरूर दिया जाएगा so 1, 2 and 3 यह 3 questions आपने अपने level पर attend करने हैं वीडियो को like और अपने सभी friends के साथ share जरूर कर दीजेगा ताकि आपके सभी friends इन questions को attend कर सकें और अपनी knowledge increase कर सकें जरूर मैं पर अपने हैं आपके साथ जरूर कर सकें यह 2ений कि आपके साथ ओनना डरूर सकें आपके वीडियों